नमस्कार दोस्तों दोस्तों ज्ञान बिंदु का जो है आपका प्रैक्टिस सेट कराया जा रहा है। अभी आप देखेंगे तो रोशन सर के द्वारा जो है आपका सेट निकाला गया है और आप सभी लोग चाहें तो ज्ञान बिंदु ऐप डाउनलोड करके आप जो है सेट परचेज कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आप देखेंगे तो आपका ये सभी एग्जाम के लिए सेट आपका इंपॉर्टेंट है, जिसमें आप देखेंगे तो आपका यूपीएससी, बीपीएससी, बीएसएससी, Bihar daroga, रेलवे और बिहार पुलिस। देखिए आपका बिहार पुलिस का एग्जाम होने वाला है, तो आप सब लोग जो है इसको देख करके जा सकते हैं, आपका रिवीजन हो जाएगा। और ये आपका सेट नंबर टू है, इसके पहले का जो है हमने सेट नंबर वन अपलोड कर दिया था। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न क्या है इसको हम देख लेते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए पहला प्रश्न है कि तसोंगमो झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित एक हिमनद झील है? क्या होगा इसका सही आंसर? देखिए पहले का सही आंसर आप देखेंगे तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर तसोंगमो झील, है ना। तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सिक्किम जो है इसका सही उत्तर होगा। देखिए पिछला जो आपका सेट था उसमें आपका कमेंट था कि सर एक दो क्वेश्चन जो है एरर हो गया है। देखिए क्या होता है कि सौ क्वेश्चन में से आप देखेंगे जब आप इसको रीचेक करेंगे तो बाई the way का क्वेश्चन आपका एरर हो सकता है, बाकी आपको अंठानवे या फिर संतानवे क्वेश्चन आपको सही देखने को मिलता है, ठीक है। दूसरा प्रश्न है कि किस देशांतर को भारत की मानक मध्याह्न रेखा जो है चुना गया है, मध्याह्न रेखा चुना गया है। तो करेक्ट आंसर आपका दूसरे का हो जाएगा साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट हो जाएगा, बी जो है सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है कि उड़िया पठार भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा राजस्थान, ए जो है सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में दिन और रात के तापमान में लगभग कोई अंतर नहीं होता है? आंसर हो जाएगा केरल, ऑप्शन नंबर जो है डी होगा। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार भारत में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? देखिए भारत में देखेंगे तो टोटल आपका आठ प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, ऑप्शन नंबर जो है पांचवें का सी सही उत्तर होगा। बोले कि भारत के कुल वन वितरण वितरण में वनों के प्र, प्रकारों को उनके प्रतिशत हिस्से के कारण के साथ मिलान कीजिए। सूची एक को सूची दो में मिलाना है, मिला लेते हैं। इसका ऑप्शन देखेंगे तो आपका बी होगा, जिसमें देखिए उष्ण कटिबंधीय सदाबहार जो है ये आपको हो जाएगा बारह दशमलव एक प्रतिशत, उपोष्ण कटिबंधी जो है ये आपको हो जाएगा नौ दशमलव पाँच प्रतिशत, उष्ण कटिबंधीय नमी पर्णपाती जो है दोस्तों ये आपको हो जाएगा सैंतीस दशमलव जीरो प्रतिशत, उष्ण कटिबंधीय शुष्क पर्णपाती जो है आपका हो जाएगा अट्ठाईस दशमलव आठ प्रतिशत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से किसे जो है भूरा यानी ब्राउन कोयला भी कहा जाता है? ब्राउन कोयला कहते हैं तो ये आपको हो जाएगा लिग्नाइट को कहते हैं। किसको दोस्तों? लिग्नाइट को, ऑप्शन नंबर बी होगा। निम्नलिखित में से भारत का कौन सा सबसे बड़ा भाषाई समूह है?
आंसर हो जाएगा इंडो आर्यन होगा। क्या होगा answer? Indo Aryan, option number B होगा। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन का क्या होगा आंसर देख लेते हैं। देखिए बोला कि देश और राजधानी दिया गया, जिससे देखिए उज्बेकिस्तान जो है ये आपको हो जाएगा ताशकंद होगा। तजाकिस्तान की बात करते हैं तो दुशांबे होगा। किर्गिस्तान आपको हो जाएगा बिश्केक और तुर्कमेनिस्तान जो है आपका हो जाएगा अश्गाबाद। तो एक दूसरे के सामने आपका आंसर दिया गया है, ऑप्शन नंबर जो है आपका ए राइट होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर हम टेन पे। निम्नलिखित में से कौन सा ज्वालामुखी नहीं है? इनमें से आपका कौन सा ज्वालामुखी नहीं है? देखिए माउंट ब्लैक आपका दोस्तों नहीं है, बाकी माउंट एटना है, कोटोपैक्सी है और माउंट विसुवियस हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है कि ठुमरी संगीत निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली से संबंधित है? इसका आंसर आपका ग्यारह का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, कथक जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य लोक कला युग्म सही नहीं है, यानी इसमें आपका गलत क्या है? देखिए काल मेजुथु जो है तो, जो दिया गया है तमिलनाडु, यही आपका गलत है। बाकी मधुबनी चित्रकारी जो है बिहार सही है। तंजौर कला की बात करते हैं राजस्थान सही है, और पटचित्र की बात करते हैं तो आपका उड़ीसा जो है सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित वर्षों में से कब पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था? आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छियासी में आपका पारित हुआ था, बी राइट होगा। रियो ट्वेंटी घोषणा पत्र का शीर्षक क्या था? आंसर हो जाएगा the future we want, the future we want हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। निम्न में से किसे वृक्ष मानव कहा जाता है? वृक्ष मानव कहते हैं तो ये कहते हैं रिचर्ड सेंट बार्बबेकर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है पंद्रह का सी होगा। भारत में सीमेंट उत्पादन में प्रथम स्थान वाला राज्य कौन सा है? देखिए प्रथम स्थान वाला राज्य देखेंगे तो आपका राजस्थान होगा। क्या होगा answer? Rajasthan, option number B होगा। आगे है कि लिपिबद्ध मानव संप्रेषण जैसे पुस्तकें, वेबसाइट्स, चित्रों, कानूनों के अध्ययन को कहा जाता है क्या? उसको दोस्तों हम जो विषय वस्तु विश्लेषण हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है सत्रह का ए सही उत्तर होगा। निम्नलिखित में से किसने यह कहा है कि यदि संरचनाएं अनम्य होती हैं तो संघर्ष अप्रक्रियात्मक होता है? आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी होगा, एल ए कोजर होगा। क्या होगा? L A Coser, option number B होगा। भारत में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कब की गई है?
आंसर हो जाएगा 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में किया गया है। ये जो है इसका सही उत्तर होगा। केंद्र सरकार राज्यों, है ना, केंद्र सरकार द्वारा राज्यों को दिए जाने वाले विवेकाधीन अनुदान का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? देखिए संविधान के देखेंगे तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं क्या है इसका ऑप्शन। इसका ऑप्शन आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अनुच्छेद दो सौ बयासी में किया गया है। सी इसका सही उत्तर होगा। राज्यों में मुख्यमंत्री सहित मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की न्यूनतम संख्या क्या हो सकती है? जो न्यूनतम संख्या है दोस्तों ये आपका हो जाएगा बारह। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। भारत की संसद यानी मुख्यतः किस मॉडल पर आधारित है? तो ये आपको देखने को मिलता है ब्रिटिश पार्लियामेंट होगा। क्या होगा? ब्रिटिश पार्लियामेंट। ऑप्शन नंबर जो है ट्वेंटी टू का बी राइट आंसर होगा। भारत के राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति के चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशी को कितनी जमानत राशि जमा करनी होती है? जो ये जमानत राशि होता है दोस्तों पंद्रह हजार रुपये होता है प्रत्येक को। ऑप्शन नंबर जो है डी राइट होगा। डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा भारतीय संविधान के किस भाग को संविधान की अनोखी विशेषता भी कहा जाता है? अनोखी विशेषता भी कहते हैं। तो इसका आंसर आप देखेंगे तो आपके देखिए राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है ट्वेंटी फोर का सी सही उत्तर होगा। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद नागरिकता से संबंधित हैं? तो ये आपको देखिए अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक होगा। क्या होगा? अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक, ऑप्शन नंबर सी होगा। उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा द्वारा कब जो है स्वीकार किया गया है? देखिए उद्देश्य प्रस्ताव आप देखेंगे तो देखिए बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को ये आपका स्वीकार किया गया है। ए राइट आंसर होगा बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस। इनमें से कौन भारतीय संविधान की मसौदा समिति के सदस्य नहीं थे? समिति के सदस्य नहीं थे। देखिए ए बी ठक्कर नहीं थे, बाकी सैयद मोहम्मद सदुल्ला थे, एन गोपाल स्वामी अयंगर थे और डॉक्टर के एम मुंशी भी इसमें आपके शामिल थे। देखिए अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, अगर आपको लग रहा है कि जो मेरा मेहनत है आपको वीडियो के थ्रू जो है आपका रिवीजन हो रहा है, तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, ठीक है, ताकि आप जब लाइक करेंगे तो हमें मोटिवेशन मिलता है कि जिस तरीके से आपका नया नया सेट आ रहा है आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है सबसे पहले, तो आप ये लाइक कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो। आते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पे। बोला कि हड़प्पा सभ्यता की मुहरों पर निम्नलिखित में से कौन सा पशु अक्सर देखा जाता है? आंसर हो जाएगा बैल। ऑप्शन नंबर जो है ट्वेंटी एट का ए राइट आंसर होगा। प्राचीन भारतीय इतिहास के किस काल में मिट्टी के बर्तनों का पता लगाया गया था? मिट्टी के बर्तनों का पता लगाया गया था, तो ये आपका हो जाएगा नौ पाषाण हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर ट्वेंटी नाइन का सी होगा। निम्नलिखित में से अशोक का कौन सा शिलालेख धार्मिक संश्लेषण है ना समन्वय के बारे में कहा, समन्वय के बारे में कहता है?
तो ये आपका हो जाएगा बारहवां शिलालेख हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी राइट होगा। कौन आंध्र भोज के नाम से जाना जाता है? कौन आंध्र भोज के नाम से जाना जाता है? आंसर हो जाएगा थर्टी वन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा Krishna Dev Raya. Krishna Dev Raya option number B सही होगा। मांडू विजन, माफ कीजिएगा फिर से इसको पढ़ेंगे हम। बोला कि मांडू विजय दक्षिण विजय की कुंजी थी, यह किसने कहा था? तो ये कहा गया था आपका अमीर खुसरो के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। सैयद वंश की स्थापना किसने किया था? सैयद वंश की स्थापना ये किसके द्वारा किया गया है? तो ये आपको हो जाएगा खिज्र खां के द्वारा, है ना, Khizr Khan, option number C सही होगा। अकबर के विचार सुलह ए कुल का आशय क्या था? अकबर के विचार सुलह ए कुल का आशय क्या था? देखिए थर्टी फोर का आंसर देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा सार्वभौमिक शांति होगा, सार्वभौमिक शांति option number C, option number B होगा दोस्तों, सार्वभौमिक शांति। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भारत में पुर्तगालियों का मुख्यालय था? भारत में पुर्तगालियों का मुख्यालय था, तो देखिए ये आपको हो जाएगा गोवा होगा। क्या होगा answer? Goa, option number B. सहायक संधि की प्रणाली को स्वीकार करने वाला पहला भारतीय मूल का शासक कौन था? पहला भारतीय मूल का शासक कौन था? तो ये रहा आपके सामने ऑप्शन, बताइए क्या होगा। देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो आपका हैदराबाद के निजाम, ऑप्शन नंबर जो है ए राइट होगा। तृतीय मैसूर युद्ध कब से कब लड़ा गया है? जो आपका तीसरा मैसूर युद्ध था दोस्तों आप देखेंगे तो आपका सत्रह सौ नब्बे से लेकर बानवे के बीच में हुआ था। ऑप्शन नंबर जो है सैंतीस का ए सही आंसर होगा। चलिए आगे देखेंगे, अगला हमारा है सूची एक को जो है सूची दो में मिलान करके बताना है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस दिया है, जिससे देखिए पहला जो है आपका ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना जो है यह आप देखेंगे तो हो जाएगा सत्रह सौ चौहत्तर होगा। कार्निवालिस संहिता अधिनियम दोस्तों यह आपका हो जाएगा सत्रह सौ तिरानवे होगा। बम्बई से थाने के बीच रेलवे लाइन यह आप देखेंगे तो अठारह सौ तिरपन होगा। मद्रास हार्बर यह आपका हो जाएगा अठारह सौ इक्यासी होगा। ऑप्शन नंबर जो है अड़तीस का सी सही होगा। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई है? तो यह हुआ है वर्ष 1920 में हुआ है, वर्ष 1920 में, ऑप्शन नंबर ए होगा। निम्नलिखित में से किसकी स्थापना 1875 ईस्वी में बम्बई में हुई थी? तो ये आपको हो जाएगा आर्य समाज का, ऑप्शन नंबर जो है आपका डी सही उत्तर होगा। ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम हिंदी साहित्यकार डैश थे।
आंसर हो जाएगा सुमित्रानंद पंत, है ना। ऑप्शन नंबर जो है 41 का बी राइट आंसर होगा। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 42, बोला कि आधुनिक प्रयोगात्मक विज्ञान का जन्मदाता माना जाता है कौन? आधुनिक प्रयोगात्मक विज्ञान का जन्मदाता माना जाता है कौन? तो इसका उत्तर आप देखेंगे तो देखिए रोजर बेकन, है ना। ऑप्शन नंबर जो है रोजर बेकन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। हिटलर युवा अवस्था के प्रारंभिक दिनों में क्या बनना चाहता था? आंसर हो जाएगा चित्रकार बनना चाहता था दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी होगा। चीन में राजस राजवंश के खिलाफ क्रांति कब हुई? तो ये हो जाएगा 1911 ईस्वी में हुआ था, ऑप्शन नंबर जो है 44 का बी सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान प्रणाली भारत में नवीनतम है? चट्टान प्रणाली जो है भारत में नवीनतम है, तो ये हो जाएगा गोंडवाना होगा। क्या होगा आंसर? गोंडवाना। ऑप्शन नंबर जो है 45 का डी होगा। सियाचिन और हिस्पर दर्रे किस हिमालय पर स्थित हैं? तो ये आपको देखने को मिलता है वृहद हिमालय पर। कहाँ पर दोस्तों? वृहद हिमालय पर, ऑप्शन नंबर ए होगा। सार्वजनिक क्षेत्र के देश की सबसे बड़ी तेल शोधनशाला कौन सी है? तेल शोधनशाला कौन सी है? तो ये हो जाएगा कोयली, ऑप्शन नंबर जो है 47 का डी सही होगा। किस धार्मिक समुदाय के देश में सबसे कम दस की वृद्धि 2011 में थी? दस की वृद्धि 2011 में थी, तो ये आपका जैन की हो जाएगा दोस्तों, जैन की, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। अधोलिखित में सही सम्मिलित नहीं है जलाशय और राज्य, यानी हमारा गलत क्या है? देखिए गांधी सागर की बात करते हैं तो हिमाचल प्रदेश यही आपका गलत है। बाकी भवानी सागर जो है आपका तमिलनाडु सही है, राणा प्रताप सागर जो है राजस्थान सही है, और भद्रा की बात करते हैं तो आपका कर्नाटक में सही दिया गया है। पचास नंबर की भारतीय संसद द्वारा बालक श्रम यानी प्रतिषेध एवं विनियमन अधिनियम किस वर्ष जो है पारित किया गया? तो ये आपका पारित हुआ था, आप देखेंगे ऑप्शन इसका, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, वर्ष 1986 होगा। क्या होगा? वर्ष 1986, सी सही होगा। कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन के पश्चात सुभाष चंद्र बोस और दक्षिणा दक्षिणपंथियों का समस्त टकराव किस प्रश्न पर केंद्रित था? आंसर हो जाएगा कांग्रेस कार्यकारिणी समिति का गठन, ऑप्शन नंबर जो है इक्यावन का बी होगा। वर्ष 1906 में किस भारतीय रियासत ने अपनी पूरी रियासत में प्राथमिक शिक्षा को अनिवार्य बना दिया था? तो ये आपका बड़ौदा हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर जो है बावन का डी सही होगा। वह प्रथम भारतीय पत्रकार कौन जिन्हें कारावास की सजा जो है दी गई थी? कारावास की सजा दिया गया था, तो ये हो जाएगा सुरेंद्र नाथ बनर्जी, है ना। ऑप्शन नंबर जो है आपका तिरपन का सी होगा। जनपद, जनपद शब्द का पहली बार उल्लेख कहाँ मिलता है?
ये जो आपका पहली बार शब्द का उल्लेख है ब्राह्मण, है ना, ब्राह्मण ग्रंथों में मिलता है। ऑप्शन नंबर जो है चौवन का बी होगा। नेक्स्ट है कि फतहुल मुजाहिदीन के लेखक कौन है? तो ये है टीपू सुल्तान। ऑप्शन नंबर जो है पचपन का बी होगा। कंप्यूटिंग के क्षेत्र में ई एन आई ए सी का पूर्ण रूप क्या है? यहाँ पे देखिए कंप्यूटर होना चाहिए, ठीक है। तो इसका आंसर आप छप्पन का देखेंगे। देखिए electronic numerical integrate integrator and computer होगा, तो ऑप्शन नंबर जो है आपका छप्पन का सी होगा। प्रत्येक कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्ट होने के लिए आवश्यक यानी अवश्य चाहिए क्या चीज़? ये आपका आईपी एड्रेस होगा। ऑप्शन नंबर जो है संतावन का सी होगा। भारत का कौन सा शहर सिटी ऑफ पैलेसेस के नाम से जाना जाता है? इसका आंसर हो जाएगा आपका अंठावन का सी होगा। मैसूर जो है सही उत्तर हो जाएगा, मैसूर। ऑस्कर अवार्ड जीतने वाले पहले अभिनेता कौन है? ऑस्कर अवार्ड, तो ये है एमिल जेनिंग्स हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। लिविंग रूट ब्रिज किस राज्य में पाई जाने वाली एक प्रतिष्ठित संरचना है? प्रतिष्ठित संरचना है तो ये हो जाएगा मेघालय का। दोस्तों मेघालय जो है सही आंसर होगा। प्रथम और द्वितीय विश्व विश्व युद्ध के कारण किन वर्षों में ओलंपिक खेल आयोजित नहीं किए गए थे? तो इकसठ का आंसर देखेंगे तो देखिए 1916 में, 1940 और 1944। ऑप्शन जो है 61 का बी होगा। डैश डैश राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला हॉकी खिलाड़ी कौन है? तो इनका नाम है Rani Rampal. Rani Rampal option number A सही होगा। खेलो इंडिया शीतकालीन खेलों की शुभारंभ या फिर शुरुआत बोल सकते हैं, शुरुआत जो है किस वर्ष में हुई थी? देखिए जो शुरुआत है आपका वर्ष 2020 में हुआ था, शुरुआत 2020 में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी होगा। संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएनओ के पूर्व महासचिव कोफी अन्नान किस अफ्रीकी देश से संबंधित हैं? जो इनका संबंध है आपका घाना से हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है चौंसठ का सी होगा। उस विकल्प का चयन करें जो संगठन और उसके मुख्यालय के सही मेल को दर्शाता है। तो सही मेल को दर्शाता है, देखिए गेट की बात करते हैं तो आपका जेनेवा है ना, तो ऑप्शन नंबर जो है पैंसठ का बी जो है सही उत्तर होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर छाछठ पे। देखिए यहाँ पर देखिए मिलान करना है, महत्वपूर्ण दिवस और दिनांक दिया गया है, देख लेते हैं इसको हम। देखिए विश्व जनसंख्या दिवस आप देखेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा ग्यारह जुलाई होगा। विश्व वन्यजीव दिवस आप देखेंगे तो आपका हो जाएगा तीन मार्च। विश्व ओजोन दिवस ये मनाते हैं सोलह सितंबर को। विश्व स्वास्थ्य दिवस जो है सात अप्रैल के दिन मनाते हैं, यानी ऑप्शन नंबर जो है आपका छाछठ का सी सही होगा।
बांग्लादेश का राष्ट्रीय ध्वज डैश द्वारा जो है डिजाइन किया गया था। किसके द्वारा ये आपका डिजाइन किया गया था? तो कामरुल हसन के द्वारा ये किया गया था। ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में पहला धूम्रपान मुक्त राज्य है? धूम्रपान मुक्त राज्य है तो ये आपका है हिमाचल प्रदेश। ऑप्शन नंबर जो है डी सही होगा। बल की परिभाषा आती है न्यूटन के कौन से नियम से? देखिए न्यूटन के आप देखेंगे तो गति के पहले नियम से आपका आता है। ऑप्शन नंबर जो है 69 का ए जो है राइट आंसर होगा। आगे क्वेश्चन है कि बोला कि उष्मा गति की प्रथम नियम से संरक्षित होता है, तो आंसर आपका ऊर्जा होगा। क्या होगा आंसर? ऊर्जा। ऑप्शन नंबर बी होगा। मानव नेत्र का वह भाग जिस पर प्रतिबिंब बनता है वह क्या कहलाता है? तो उस, उसको दोस्तों हम रेटिना कहते हैं। क्या कहते हैं? रेटिना। ऑप्शन नंबर बी होगा। एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? तो ये आपका देखिए ऑप्शन नंबर जो है ए सही उत्तर होगा, याद रखिएगा। सोडियम कार्बोनेट आमतौर पर इस नाम से जाना जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा धाने, है ना। यहाँ पे देखिए धाने का सोडा लिखा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है आपका तिहत्तर का देखेंगे तो बी जो है सही उत्तर हो जाएगा, जो कि टाइप मिस्टेक हमको लग रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं सूची एक और सूची दो को मिलान करके बताना है। चलिए इसको ऊपर देखेंगे, अगर आप सब लोग चाहें तो वीडियो रोक के भी इसको बना सकते हैं। देखिए लैक्टिक अम्ल की बात करते हैं तो ये आपका दूध हो जाएगा। एसिटिक अम्ल जो है ये आपका सिरका होगा। साइट्रिक अम्ल ये आपका हो जाएगा नींबू, और ब्यूटाइक, ब्यूटारिक जो अम्ल है आपका दुर्गंध युक्त मक्खन होगा। तो ऑप्शन नंबर जो है 74 का डी राइट आंसर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है कि कोशिका के वैज्ञानिक अध्ययन को कहा जाता है क्या? कोशिका के वैज्ञानिक अध्ययन को हम क्या कहते हैं? तो इसको देखिए साइटोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? साइटोलॉजी। ऑप्शन नंबर जो है डी होगा। जड़ें विकसित होती हैं, जड़ें विकसित होती हैं तो मूलांकुर से। क्या होगा आंसर? मूलांकुर से, ऑप्शन नंबर डी होगा। एक सामान्य मानव शुक्राणु में ऑटोसोम की संख्या जो है कितनी होती है? तो ये होता है 20 जोड़ी। ऑप्शन नंबर जो है आपका 77 का ए जो है सही आंसर होगा, 20 जोड़ी होता है। अब यहाँ पर देखिए 78 का सूची एक को जो है सूची दो में मिलान करके बताना है, देख लेते हैं इसको भी हम। देखिए प्लेग की बात करते हैं तो ये आपको हो जाएगा कवक होगा, एड्स आपका हो जाएगा विषाणु यानी वायरस, गंजापन आपका हो जाएगा प्रोटोजोआ, और मलेरिया जो है जीवाणु हो जाएगा यानी बैक्टीरिया। गर्मी तापमान और उसके ऊर्जा और कार्य से संबंधित भौतिकी की प्रशाखा को क्या कहा जाता है? भौतिकी की परि प्रशाखा को क्या कहते हैं? तो इसको दोस्तों जो है उष्मा उष्मा प्रवेगिकी कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। निर्वात में सरल लोलक कंपन करता है तो यह होगा।
देखिए समान आयाम तथा आवृत्ति के साथ सदैव जो है कंपन करेगा। ऑप्शन नंबर जो है 80 का देखेंगे तो डी जो है सही होगा। एक सूक्ष्मदर्शी तथा एक दूरदर्शक के विषय में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। देखिए इसका आंसर देखेंगे तो इसमें क्या होगा आंसर। देखिए सूक्ष्मदर्शी के नेत्रक तथा अभिदृश्यक दोनों ही उत्तल लेंस होते हैं और दूरदर्शक के अभिदृश्यक की फोकस दूरी इसके नेत्रक की फोकस दूरी से अधिक होता है। तीसरा दिया गया दूरदर्शक का आवर्धन इसके अभिदृश्यक की फोकस दूरी के बढ़ने के साथ बढ़ता है। तो ऑप्शन नंबर जो है एक दो यानी ऑप्शन नंबर डी होगा, एक दो तीन आपका राइट होगा। जल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं यानी हमारा गलत क्या है। देखिए जल एक अध्रुवी अणु है, यही आपका गलत है। बाकी द्रव्य जल में हाइड्रोजन आबंध होते हैं, सही है। जल का उच्च क्वथनांक होता है, ये भी सही है। जल की उच्च गलन उस, उष्मा होती है, ये भी आपका सही दिया गया है। किसी नाभिक के गामा क्षय से क्या होता है? देखिए न तो नाभिक की द्रव्यमान संख्या बदलती है और न ही परमाणु क्रमांक बदलता है। तो ऑप्शन नंबर जो है 83 का डी जो है राइट आंसर होगा। अब यहाँ पे देखिए 84 का क्या है, इसको हम देख लेते हैं। देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो आपका यहाँ पर दो चार तीन एक होगा, क्योंकि ये आपका दूसरे पेज पे दिया गया है। देखिए सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है ये आपको हो जाएगा क्षार यानी एल्कली होगा। कैल्शियम ऑक्साइड जो है ये आपको हो जाएगा क्षारक यानी बेस। एसिटिक अम्ल ये आपका हो जाएगा दोस्तों क्षीण अम्ल होगा और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है आपका प्रबल अम्ल होगा। तो ऑप्शन नंबर जो है 84 का आप देखेंगे तो करेक्ट आंसर आपका 84 का हो जाएगा, option number B right answer होगा। आगे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सामान्यतः पॉन्ड सिल्क कहा जाता है? पॉन्ड सिल्क कहते हैं तो ये कहते हैं स्पाइ स्पाइरोगायरा को कहते हैं, स्पाइरोगायरा को कहते हैं, ऑप्शन नंबर डी होगा। डीएनए या गुणसूत्र प्रकृति किस अवस्था में होती है? तो ये आपको हो जाएगा अंतरावस्था हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है डी होगा। निम्नलिखित में से किस विटामिन को आर्गोकैल्सीफेरॉल कहते हैं? आर्गोकैल्सीफेरॉल कहते हैं तो ये आपका विटामिन डी टू होगा, विटामिन डी टू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एट्टी सेवन का ए होगा। औद्योगिक बाह्य स्राव द्वारा किस स्राव द्वारा किए जाने वाले जल प्रदूषण को रोकने के लिए निम्नलिखित में से कौन से अपतृण यानी खरपतवार को उपयोगी पाया गया है?
तो ये हो जाएगा दोस्तों आपका पार्थेनियम हो जाएगा और हार्थी घास, यानी आप बोल सकते हैं डी जो है सही होगा। किस पाल वंशीय शासक के काल में एक हज़ार संतानवे से अंठानवे में बिहार के तिरहुत, है ना, तिरहुत क्षेत्र यानी मिथिला में कर्नाट वंश की स्थापना हुई? कर्नाट वंश की स्थापना हुई तो ये आपका रामपाल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। पटना सचिवालय गोलीकांड की घटना घटित हुई है, तो यह हुआ आपका 11 अगस्त 1942 में हुआ है, ऑप्शन नंबर सी होगा। बिहार का क्षेत्रफल है, देखिए बिहार का क्षेत्रफल देखेंगे तो करेक्ट आंसर हो जाएगा चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ किलोमीटर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है बी राइट होगा। हिंदू वृद्धि दर का संबंध किससे है? जो इसका संबंध है आपका राष्ट्रीय आय में वृद्धि होगा, राष्ट्रीय आय में वृद्धि, ऑप्शन नंबर बी। भारत में योजना आयोग का गठन के सी नियोगी समिति की संस्तुति पर हुआ। इस आयोग का गठन कब हुआ था? देखिए आयोग का जो गठन है दोस्तों आपका वर्ष 1950 में हुआ था, ऑप्शन नंबर तिरपन का ए होगा। योजना काम और उत्पादन का नारा किस पंचवर्षीय योजना के दौरान दिया गया था? आंसर हो जाएगा सातवीं योजना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। सर्वप्रथम किस राज्य में रोजगार गारंटी योजना प्रारंभ किया गया था? उत्तर हो जाएगा महाराष्ट्र होगा। क्या होगा answer? Maharashtra, option number C. संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने किसे आर्थिक पारिस्थितिकी की पिता कहा है? आंसर हो जाएगा M S Swaminathan, M S Swaminathan, option number B होगा। कृषि मूल्य आयोग की स्थापना कब की गई है? जो इसकी स्थापना है 1965 में किया गया है, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। किसी अर्थव्यवस्था में यदि कीमत स्तर में वृद्धि होती है और मुद्रा का मूल्य अर्थात क्रय शांति है ना, क्रय शांति कम होती है तो उस अवस्था को क्या कहते हैं? तो उस अवस्था को जो है मुद्रास्फीति कहते हैं। क्या कहते हैं? मुद्रास्फीति, option number B. State Bank of India का राष्ट्रीयकरण कब किया गया है? जो आपका राष्ट्रीयकरण है दोस्तों ये किया गया है, आप देखेंगे तो 1 जुलाई 1955 होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। आधुनिक बैंकिंग का विकास सर्वप्रथम किस देश में हुआ? तो यह हुआ है नीदरलैंड में, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। दोस्तों वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट कीजिएगा, और आप लोगों ने इन 100 प्रश्नों में से कितना प्रश्न बनाया है यह भी आप कमेंट करके बताइएगा। अगर आप इसके पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो आपको स्क्रीन पे आ रहा होगा, उसको आप क्लिक करके पहला वीडियो देख सकते हैं, आपका रिवीजन हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद।